नमस्कार दोस्तों, आशा रखता हूँ कि आप सभी लोग घर पर ठीक होंगे। दोस्तों, रामायण से जुड़ी ऐसी कई कहानियाँ हैं जो सभी के लिए आश्चर्य का विषय है। श्री राम के जीवन के रामायण की कथाएँ कोई ना कोई सीख देती है। देखा जाए तो रामायण की रोचक कहानी की शुरुआत श्री राम, लक्ष्मण और Sita के चौदह साल के वनवास गमन के बाद ही आरंभ होती है। जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि श्री राम, लक्ष्मण और Sita के वनवास जाने के पश्चात राजा दशरथ ने पुत्र वियोग में प्राण त्याग दिए थे। वाल्मीकि रामायण के अनुसार राजा दशरथ का अंतिम संस्कार भरत और शत्रुघ्न ने किया था, लेकिन क्या आप जानते हैं कि उनका पिंडदान किसने किया था और क्यों किया था? इनके बारे में नहीं जानते हो ना, तो कोई बात नहीं, आज की ये वीडियो देखते रहिए। आज की ये वीडियो में मैं आपको इसी टॉपिक पर बात करूंगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि उनका पिंडदान राम ने नहीं बल्कि देवी Sita ने किया था। गया स्थल पुराण के अनुसार एक पौराणिक कहानी मिलती है जिसके अनुसार राजा दशरथ की मृत्यु के बाद राम के अयोध्या में न होने के कारण भरत और शत्रुघ्न ने अंतिम संस्कार की हर विधि को पूरा किया था, लेकिन राजा दशरथ की आत्मा तो राम में बसी थी, इसलिए अंतिम संस्कार के बाद उनकी चिता की बची हुई राख उड़ती हुई नदी के पास पहुंचाई। उस दौरान राम और लक्ष्मण स्नान कर रहे थे, जबकि Sita नदी किनारे बैठकर रेत को हाथों में लिए विचारों में मग्न थी। इतने में देवी Sita ने देखा कि राजा दशरथ की छवि रेत में दिखाई दे रही है। उन्हें ये समझते हुए देर न लगी कि राजा दशरथ की आत्मा राख के माध्यम से उनके कुछ कहना चाहती है। राजा ने Sita से अपने पास समय कम होने की बात कहते हुए अपने पिंडदान करने की विनती की। Sita ने पीछे मुड़कर देखा तो दोनों भाई जल में ध्यान मग्न थे। Sita ने समय व्यर्थ न करते हुए राजा दशरथ की इच्छा पूरी करने के लिए उसे फाल्गुनी नदी के तट पर पिंडदान करने का फैसला किया। उन्होंने राजा की राख को रेत में मिलाकर हाथों में उठा लिया। उस दौरान उन्होंने फाल्गुनी नदी, गाय, तुलसी, अक्षय वट और एक ब्राह्मण को इस पिंडदान का साक्षी बनाया। पिंडदान करने के बाद श्री राम और लक्ष्मण जैसे ही Sita के करीब आए, देवी Sita ने सारी कथा सुनाई। ये बात सुनकर राम को Sita पर विश्वास नहीं हुआ। Sita ने राम को समझाने के बहुत प्रयास किए। अंत में Sita ने राजा दशरथ के पिंडदान के साक्षी पांच जीवों को बुलाकर सत्य बताने का आग्रह किया, लेकिन श्री राम के क्रोधित देखकर फाल्गुनी नदी, गाय, तुलसी और ब्राह्मण ने असत्य बोलते हुए ऐसी किसी भी घटना के होने से इनकार कर दिया, जबकि अक्षय वट ने सत्य बोलते हुए Sita का साथ दिया।
अन्य सभी जीवों की बातें सुनकर Sita शोक और क्रोध से व्याकुल हो उठी। उन्होंने चारों जीवों को श्राप दे दिया, जबकि अक्षय वट को वरदान देते हुए कहा कि तुम हमेशा पूजनीय रहोगे और जो लोग भी पिंडदान करने के लिए गया स्थल आएंगे वो अक्षय वट के पास आकर जरूर पूजन करेंगे तथा उनकी पूजा सफल होगी। असत्य बोलने वाले जीवों में Sita ने गाय को श्राप दिया था कि वो लंबे समय तक नहीं पूजी जाएगी। वही फाल्गुनी नदी के पानी को सूख जाने का श्राप दिया था। इस नदी में आज भी ज़्यादा पानी नहीं रहता है। वही तुलसी को गया में न उगने का श्राप दिया। आखिर में ब्राह्मण को श्राप देते हुए देवी Sita ने कहा कि तुम कभी संतुष्ट नहीं रह पाओगे, वस्तुओं की पाने की लालसा आप में हमेशा रहेगी। तो दोस्तों, मेरी ये छोटी सी वीडियो देखकर आपको पता चल गया होगा कि राजा दशरथ का पिंडदान देवी Sita ने क्यों किया था और उनके साक्षी कौन थे। अगर आपको मेरी ये वीडियो की इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है, न्यू लगी है, तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करना मत भूलें। और हाँ दोस्तों, ऐसे नॉलेज भरे और रियल फैक्ट के बारे में जानने के लिए मेरी ये चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में दिए गए बेल बटन को क्लिक करना मत भूलें, जिससे मेरी आने वाली सभी टेक्निकल और नॉन टेक्निकल वीडियो की नोटिफिकेशन जल्दी से मिले। दोस्तों, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और जिन जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया है उनका बहुत बहुत धन्यवाद।